Hello guys and welcome back to our YouTube channel. आज की वीडियो से आपको क्या-क्या सीखने को मिलने वाला है वो मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट Option Buying strategy, अगर आप लोग एक्सपायरी डे पे Option Buying कर रहे हो तो कौन सी स्ट्रैटेजी आपको यूज़ करनी चाहिए, किस तरह से बाई करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन करना चाहिए, वो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है डायरेक्शन। अगर आपको डायरेक्शन ही नहीं पता है तो आप लोग कौन से साइड भी ट्रेड ले लोगे, चाहे Option Buying कर लो, ऑप्शन सेलिंग कर लो, कुछ भी कर लो, हेजिंग कर लो, डायरेक्शन गलत है तो आपका प्रॉफिट नहीं होगा। डायरेक्शन अगर सही है तो चाहे Option Buying कर लो, ऑप्शन सेलिंग कर लो, कुछ भी कर लो, आपका प्रॉफिट जरूर होगा, ठीक है। थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग है प्रिडिक्शन। कैसे मैंने आपको बताया कि निफ्टी कैसा प्रिडिक्ट, कैसा ट्रैप करेगा लोगों को, उसके बाद किस तरह से Banknifty को सपोर्ट करेगा, क्यों निफ्टी को देख के लोग Banknifty में सेल साइड जाएंगे और क्यों Banknifty आज ऊपर ही जाएगा। मैंने क्यों आज ऊपर के साइड का ही ट्रेड लिया, मेरे ट्रेड के पीछे जो लोग ट्रैप हुए थे, यानी कि मैंने तो अपसाइड ट्रेड हुआ ट्रेड लिया, लेकिन जो लोग सेल साइड आज थे उनका क्या रीज़न था और मेरा क्या रीज़न था, ये आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग है मार्केट की साइकोलॉजी, यानी कि रिटेलर्स की साइकोलॉजी। 95% जो लोग हैं, जो रिटेलर्स हैं, उनकी साइकोलॉजी वर्सेस जो 5% में आते हैं, जो स्मार्ट ट्रेडिंग करते हैं, उनकी साइकोलॉजी आपको इस वीडियो से समझ में आ जाएगी। आई ओपनर आपके लिए ये वीडियो रह सकता है, किस तरह से एग्जैक्टली आपको ट्रेड लेना है, कौन से डायरेक्शन में लेना है, सारी चीज़ें आपको पता चलेगी। नेक्स्ट, अगर आज मेरा टारगेट हिट हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो मिस्टेक थी, मैंने आपको वीडियो में भी बोली है कि क्या मिस्टेक थी, मेरा टारगेट भी हिट होता तो भी वो मिस्टेक मिस्टेक ही रह-, रहेगी, और अगर आज मेरा एसएल भी हिट होता तो वही मिस्टेक की वजह से होता, तो वो भी मिस्टेक मैंने कौन सी है ये मैंने आपको इस ट्रेड में बताया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट, आप लोगों को सबसे इंपॉर्टेंट थिंग इस वीडियो को देख के क्या सीखने को मिली है वो ज़रूर कमेंट करके बता देना, ठीक है। तो आपकी जो भी इंपॉर्टेंट लर्निंग रहेगी वो देख के सभी लोगों का बेनिफिट हो जाएगा। कमेंट्स में अगर आप लिखोगे कि आपने इस वीडियो से क्या सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सीखा, वो देखने के बाद, वो पढ़ने के बाद बहुत लोगों की हेल्प हो जाएगी, तो वो ज़रूर लिखना और एंड तक ज़रूर वीडियो को देखना, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने बीच बीच में बोले, नोट कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपसे मिस नहीं होने चाहिए, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं।
Hello guys, welcome back to an option buying trade, ठीक है। तो आज हम लोग Option Buying कर रहे हैं। ऑलरेडी हम लोगों ने ट्रेड ले लिया है forty thousand C E next expiry का हम लोगों ने बाई किया है, ठीक है। आज एक्सपायरी डे और फोर्टी थाउजेंड सी ई का नेक्स्ट एक्सपायरी का ट्रेड, यानी कि नेक्स्ट एक्सपायरी का कॉन्ट्रैक्ट हम लोगों ने बाई किया हुआ है, ठीक है। टारगेट की अगर हम लोग बात करेंगे तो टारगेट अगर हमने जो बाइंग प्राइस है वो है हमारी थोड़ी लेट हो चुकी है, ठीक है। फोर सिक्सटी फोर का यहाँ पे अपन ने एंट्री प्राइस है, एग्जैक्टली यहाँ पे अपनी एंट्री प्राइस हो चुकी है, थोड़ा सा जल्दी हमने एंट्री ले ली, यानी कि लेट एंट्री ले ली हमने। अब इसका टारगेट, फर्स्ट टारगेट अपना रहेगा 500, ठीक है। तो देखते हैं किस तरह से ये ट्रेड जाता है। ट्रेंड यहाँ पे अप ट्रेंड है, यहाँ पे इसने एक head and shoulders type pattern बना के लोगों को यहाँ पे सेल साइड पे एंट्री उनके ट्रिगर कर दी थी। इन सारे लॉजिक्स को देखते हुए ट्रेंडिंग मार्केट की क्राइटेरियाज को ऑब्जर्व करके, यानी कि मार्केट ट्रेंडिंग है तो छोटे छोटे पुल बैक्स में इसको ऊपर जाना चाहिए, इस लॉजिक के अकॉर्डिंग हम लोगों ने यहाँ पे ट्रेड लिया हुआ है, ठीक है। फिलहाल तो नेगेटिव में चल रहा है, दस चौदह, बारह चौदह पॉइंट्स के आसपास नेगेटिव में चल रहा है, बट देखते हैं, वेट करेंगे, जो नेक्स्ट एक्सपायरी का हम लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट लिया है वो अपने को टाइम डीके से यहाँ पे बचाता है, ठीक है।
तो देखते हैं अगर मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा तो अच्छा खासा प्रॉफिट होगा। फोर्टी थाउजेंड आज ये क्रॉस कर सकता है, इस एक्सपेक्टेशन के साथ हम लोगों ने यहाँ पे ऑप्शन बाय किया हुआ है, ठीक है। तो लेट्स सी क्या होता है, ठीक है, देखते हैं। अभी तो फिलहाल मार्केट थोड़ा सा बिहेव कर रहा है, वोलेटाइल बिहेव कर रहा है, बट हम लोगों ने अगर ऑप्शन बाय किया है तो यहाँ पे रिवॉर्ड बहुत अच्छा अपना मिल सकता है, ठीक है। 400 का यहाँ पे 550 यानी कि 464 का 564 भी हो सकता है, बट उसके लिए अपने को वेट करना पड़ेगा। तो देखते हैं किस तरह से ये ट्रेड अपना जाता है। ट्रेड तो ले लिया है, एसएल भी लगा दिया है, ऑर्डर अपना इंटैक्ट है, सब कुछ है। अब वेट करेंगे सिंपली, ठीक है। यहाँ पे जो रीजंस है और भी मैं एक्सप्लेन अगर करना चाहूँ तो एग्जैक्टली रेजिस्टेंस के पास मार्केट आ रहा है, एग्जैक्ट रेजिस्टेंस के पास फिर से यहाँ पे क्या कर रहा है, वीकनेस शो कर रहा है, यानी कि रिटेलर्स को इन्वाइट कर रहा है, ठीक है। ट्रेड लेने के लिए रिटेलर्स को यहाँ पे इन्वाइट कर रहा है मार्केट, एग्जैक्ट सेलर्स या फिर एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पे आके। तो ये चीज़ें अपने को बताती है कि हाँ यहाँ पे सेलर्स आ सकते हैं। यहाँ पे अगर इतना नेगेटिविटी बताएगा, इस तरह से अगर एम पैटर्न बनाएगा या फिर एक हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न बनाएगा, या फिर अगर रेजिस्टेंस पे सिर्फ इस तरह से रेड कैंडल्स भी बनाता है जो कि छोटे कैंडल्स है, ठीक है। मैंने आपको हमेशा बताया हुआ है स्ट्रेंथ एंड वीकनेस वाले वीडियोस में कि यहाँ पे छोटे कैंडल्स अगर बना रहा है रेजिस्टेंस पे तो दैट्स दैट मीन्स कि जो सेलर्स है वो वीक है यहाँ पे, ठीक है। और अगर सेलर्स वीक है तो यहाँ पे सिर्फ ये बताएगा, इन्वाइट करेगा और इस तरह से ऊपर जा सकता है, क्योंकि यहाँ पे ट्रेंडिंग मार्केट होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। क्यों प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है? वोलेटाइल मार्केट था, फिर साइडवेज मार्केट हो गया, आज मार्केट ट्रेंडिंग होने की प्रोबेबिलिटी भी ज़्यादा पड़ती है और इसने प्रूव भी कर दिया कि ये मार्केट ट्रेंडिंग है। खुलते ही विदाउट एनी टाइम पास ऊपर आ गया, रेजिस्टेंस पे रेड कैंडल्स बना के लोगों को इन्वाइट करने लग गया, वीक कैंडल्स बना रहा है सेल साइड और ऊपर शार्पली मूव कर रहा है, ठीक है। तो आप लोग चेक कर सकते हो यहाँ पे, देखते हैं किस तरह से मार्केट जाता है। होल्ड करने की कोशिश करेंगे, अगर ट्रेंडिंग मार्केट होता है तो ये अच्छा खासा यहाँ तक भी ऊपर आ सकता है, ठीक है। तो कितना ऊपर आता है इसके ऊपर चेक करते हैं और मैक्सिमम होल्ड करने की कोशिश, अगर ये फेवर में जाता है तो ट्रेल ज़रूर करेंगे हम लोग, ठीक है। रिस्क को मिनिमाइज करेंगे, यानी कि अगर मार्केट ने अपना फॉर एग्जाम्पल 464 की एंट्री 500 बता देता है अपने को, 500 इस जोन में आ जाता है, अगर 490 टू 500 के, तो अपन एसएल को क्या करेंगे, सिर्फ पंद्रह रुपए का रखेंगे, ठीक है। फिर इसको ट्रेल कर देंगे। फिलहाल हम लोगों ने एसएल यहाँ पे लगाया हुआ है, 430 का एसएल हम लोगों ने लगाया हुआ है, और यानी कि 34 पॉइंट्स का वो एसएल होता है। चेक करते हैं, अभी देखते हैं अपन किस तरह से ये जाता है। नेक्स्ट एक्सपायरी का कॉन्ट्रैक्ट बाय किया है, इसलिए अपने लिए एक बेनिफिट है कि किस तरह से जो टाइम डीके होता है उससे भी हम लोग बच सकते हैं। और अभी हमको मतलब बिल्कुल भी टाइम डीके वगैरह की चिंता करने की जरूरत नहीं, क्योंकि नेक्स्ट एक्सपायरी का कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। तो इंट्रिंसिक वैल्यू भी उसमें इंटैक्ट होती है, डेल्टा वैल्यू भी अच्छी खासी होती है उसमें, और हम लोगों ने ओटीएम बाई किया हुआ है, ठीक है। तो इसको हम होल्ड कर सकते हैं। अगर मार्केट यहाँ से ट्रेंडिंग होता है, एक ट्रेंडिंग मार्केट आज अपने को देखने को मिलता है, तो ये 40,000 का जो सी हम लोगों ने बाई किया वो नेक्स्ट यानी कि दो तीन दिन में अगर हम लोग होल्ड करते हैं या फिर कल तक होल्ड करते हैं और मार्केट ट्रेंडिंग होता रहता है, कैप अप होता रहता है, तो अपने को अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट हो सकता है। बट देखते हैं कहाँ तक होल्ड कर सकते हैं, एटलीस्ट वन इस टू टू तक वेट करेंगे, क्योंकि Option Buying का ट्रेड है, फेवर में जाएगा तो ही मज़ा आएगा, ठीक है। तो फेवर में जाने के लिए अपने को वेट करना पड़ेगा। लेट्स सी क्या होता है। रेजिस्टेंस पे कंटिन्यू सेलर्स को इन्वाइट कर रहा है, यहाँ पे एक बार ट्रैप किया, ऊपर गया, फिर पुल बैक लेके अब मार्केट कंटिन्यू हो सकता है, ठीक है। तो देखते हैं, आपको अपडेट करता हूँ मैं जो भी होता है। ओके, सो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हो कि अपना जो ट्रेड है 483, 482 चल रहा है, ठीक है। हम लोगों ने अगर आप लोग ऑर्डर देखते हो कि कहाँ पे हम लोगों ने एग्जीक्यूट किया था, तो दस बज के पाँच मिनट पे एग्जीक्यूट किया था 464 पे, और यहाँ पे अभी इसकी प्राइस जो चल रही है वो 490 के आसपास आ चुका है, ठीक है। मैंने आपको क्या बोला था कि 490 वगैरह के आसपास अगर आता है, 495 प्लस अगर आता है तो हम लोग एसएल को ट्रेल भी करेंगे, ठीक है, क्योंकि आज एक ट्रेंडिंग मार्केट है तो अपने को एक अच्छा खासा इसको 40,000 क्रॉस करने दीजिए, और भी बड़ा मोमेंटम यहाँ पे आ सकता है। ट्रेल भी करेंगे और हाफ क्वांटिटी हम लोग बुक भी करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, क्योंकि Option Buying जब आप कर रहे हो तो थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा प्रॉफिट आपको बुक करते हुए चलना चाहिए, ठीक है। तो हाफ क्वांटिटी हम लोग कहाँ पे बुक करेंगे, 500 पे बुक करेंगे, 500 प्लस, 500 प्लस दिखेगा तभी हम लोग अपनी जो क्वांटिटी है उसको हाफ क्वांटिटी को बुक करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम इसको लगा लेते हैं चेक करने के लिए, 464 पे अपनी एंट्री थी, एसएल हमने फिलहाल लगाया था 430 का, ठीक है, और टारगेट हम लोग फर्स्ट हमने इसको वन एस टू, ओके, यहाँ तक का अगर हम लोग टारगेट लेते हैं, अभी इसने कितने पॉइंट्स अपने को दिए, तो ट्रेलिंग किस तरह से करना है वो भी आपको समझ में आ जाएगा। इसने अपने को अभी दिए 23 पॉइंट्स, ठीक है। हेलो गाइस, तो यहाँ पे मार्केट जो इस तरह से आके यहाँ पे रेड कैंडल्स बना रहा है ना, ये किसको ट्रैप कर रहा है पता है? कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि ब्रेकआउट होते ही अगर ऑपोजिट में जाएंगे तो उनका मतलब जो फेक ब्रेकआउट ट्रेड करना है वो उनका मतलब सही हो जाएगा, ठीक है। इस तरह के ट्रेड्स करते हैं। कुछ हमारे वीडियोस देख के ये सोचते कि हाँ बस ब्रेकआउट हो गया और अपोजिट चले जाओ, लेकिन ऐसा नहीं होता, ठीक है। आज ट्रेंडिंग मार्केट है, कब हमको कौन से साइड ट्रेड लेना होता है, कब हमको कौन से साइड नहीं लेना होता है, कब हमको सेलर्स ट्रैप हो रहे हैं रेजिस्टेंस पे, कब ब्रेकआउट पे बायर्स ट्रैप हो रही है, ये सारी चीज़ें अपने को चेक करनी पड़ती है, ठीक है। एग्जैक्ट रेजिस्टेंस है, राइट, ये जोन जो है एग्जैक्ट रेजिस्टेंस है, और एग्जैक्ट रेजिस्टेंस पे आके ये जो मार्केट नेगेटिव कैंडल्स जो बना रहा है, रिजेक्शन इसको बता रहा है, ये रिजेक्शन सिर्फ सेलर्स को इन्वाइट करने के लिए मार्केट यहाँ से इस तरह से कंटिन्यू हो सकता है, ठीक है। अगर हम लोग, मैं आपको ड्रॉ करके बताता हूँ तो यहाँ से मार्केट इस तरह से और भी कंटिन्यू हो सकता है, उसके लिए हम लोग वेट करेंगे, स्ट्रिक्टली वेट करेंगे, टारगेट तक का वेट करेंगे, ठीक है। तो Option Buying बहुत लोग बोलते हैं कि करके बताओ, तो मैं उनको हमेशा बोलता हूँ कि डायरेक्शन सही है तो चाहे Option Buying कर लो, चाहे ऑप्शन सेलिंग कर लो, जो भी कर लो आपका प्रॉफिट होगा, राइट। लेकिन अगर डायरेक्शन ही गलत है तो चाहे कुछ भी कर लो, क्या होगा आप लोगों को पता है, राइट। तो ऑप्शन सेलिंग करना है या Option Buying करना है, ये सब बात की बात है। पहले आप लोग डायरेक्शन किस तरह से राइट एनालाइज करना है उसको तो आप लोग एनालाइज या, यानी कि उसको सीख लो पहले, ठीक है। तो अभी जो अपना ऑप्शन है वो 470 के पास चल रहा है, थोड़ा बहुत एंट्री के आसपास ही चल रहा है, बट चेक करते हैं अपन, वेट करेंगे, ठीक है। इस तरह से हम लोगों ने 500 का फर्स्ट टारगेट लगा के रखा है, यानी कि हाफ क्वांटिटी हम लोग यहाँ पे बुक करेंगे, इसलिए हम लोगों ने इस लाइन को मार्क किया, ठीक है। ये जो स्मॉल कैंडल से छोटे छोटे कैंडल्स अगर आपको दिख रहे हैं ना, इस तरह का मोमेंटम, इसको मैं वीक मोमेंटम समझता हूँ, क्योंकि ये क्या कर रहा है, बस यहाँ पे लोगों को इन्वाइट कर रहा है या फिर लोगों को ऐसा बता रहा है कि हाँ ये ब्रेकआउट फेल हो गया, अब आप लोग सेल साइड चले जाओ, लेकिन ये एक रेजिस्टेंस जोन पे ऐसा कर रहा है, ठीक है। ये पॉइंट नोट करने जैसा है। तो रेजिस्टेंस जोन पे अगर इस तरह से करेगा तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी चांस जो है कि इस तरह से मार्केट ऊपर जा सकता है, और उसी के लिए हम लोगों ने ट्रेड लिया, उसी के लिए हम लोग विश करेंगे, उसी के लिए हम लोग एनालाइज करेंगे, राइट। तो देखते हैं जो भी होता है, वेट करेंगे, स्ट्रिक्टली वेट करते हैं, जो भी होता है मैं आपको अपडेट करता हूँ, ठीक है। और जो स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन है, हम लोगों ने आज एक्सपायरी डे, तो हम लोगों ने नेक्स्ट एक्सपायरी का ट्रेड लिया, तो आज की एक्सपायरी का हम लोगों को अभी कोई भी यहाँ पे रिलेशन नहीं है, ठीक है, कि एक्सपायरी डे है, टाइम डीके है, इतना ही टाइम बचा है, उतना ही टाइम बचा है। हम लोग इसको प्रॉपरली होल्ड कर सकते हैं, दो घंटा के तीन घंटा भी हम इसको होल्ड कर सकते हैं, चार घंटा भी होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि हम लोगों ने नेक्स्ट एक्सपायरी के कॉन्ट्रैक्ट को लिया हुआ है। तो देखते हैं, अभी वेट करते हैं, आपको अपडेट करता हूँ। ओके, सो ट्रेड की सिचुएशन फिलहाल ये है, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया है, दो पॉइंट थोड़ा सा एक्स्ट्रा अपने एसएल को बढ़ा दिया था, 28 कर दिया था हम लोगों ने। जनरली ऐसा नहीं करना चाहिए, बट थोड़ा सा कॉन्फिडेंस है अभी भी इस ट्रेड में, इसलिए हम लोगों ने ऐसा किया, ठीक है। अब हो क्या सकता है, अभी मार्केट ने अच्छे से सेलर्स को भी इन्वाइट किया और जो लोग ऑलरेडी यहाँ पे बाइंग के साइड आ चुके थे, जो ऑप्शन बायर्स भी थे, उनके भी एसएल मार्केट ने यहाँ पे हिट कर दिया होगा, ठीक है। हमारा एसएल अभी तक इंटैक्ट है, फिलहाल हम लोग बचे हुए हैं इस ट्रेड में, ठीक है। कोई भी हमने एक्स्ट्रा की छेड़खानी नहीं की, क्वांटिटी ऐड करना, एवरेजिंग वगैरह इस तरह से। लेकिन मार्केट ने क्या किया, अभी इस तरह से पिन मारा, यहाँ पे 15 मिनट कैंडल मार्केट ने क्लोज करवाई, ठीक है। 10:30 की कैंडल मार्केट ने क्लोज करवाई, उस कैंडल का लो ब्रेक किया, क्योंकि जब तक लो ब्रेक नहीं करेगा लोगों के एसएल भी नहीं हिट होंगे और न्यू बायर्स जो है वो यहाँ पे आएंगे नहीं, राइट। तो न्यू बायर्स को, सॉरी सेलर्स को, न्यू सेलर्स को इन्वाइट करने के लिए मार्केट ने क्या किया, इन दोनों के जो लो है इसको ब्रेक किया, यहाँ पे लोगों को इन्वाइट किया सेलर्स को। अब मार्केट अच्छे से ऊपर जा सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी हाई है, ठीक है। अगर हम लोग अपने ट्रेड की बात करेंगे तो आ चुका है फिर से एंट्री के पास, दस पॉइंट पीछे है बस। तो अभी फिर से मार्केट को ऊपर जाने के लिए अच्छा मौका है, अच्छा चांस है, ठीक है। और एक चीज़, ये मेरी बहुत बार की ऑब्जर्वेशन है, अगर मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे, तो होता क्या है, जब भी मार्केट इस तरह से रेजिस्टेंस पे 15 मिनट कैंडल पे rejection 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 rejection, finally एक रेड कैंडल भी बनाते हैं ना, अब मार्केट एक बहुत स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल बना सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी मुझे हाई लग रही है, ठीक है। तो हम लोगों ने अगर एसएल तक वेट किया है तो अपन टारगेट तक भी वेट करेंगे, ठीक है। टारगेट अपना इंटैक्ट है, उल्टा हमने थोड़ा सा और टारगेट को बढ़ा दिया, ठीक है। One S to one point five हम लोगों ने यहाँ पे कर दिया है। अगर इसको चेक करते हैं तो 520, ठीक है। तो 520 तक अपने को वेट करना है, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे बिहेवियर अगर क्विकली निकलता है तो पूरी तरह से वेट करेंगे, या तो फिर यहाँ पे हम लोग हाफ क्वांटिटी बुक कर सकते हैं, जिसकी प्रोबेबिलिटी बेटर है कि हम लोग क्या करें, मार्केट ऊपर आ रहे हैं ना, एसएल को ट्रेल करते चलेंगे, बस एंट्री पे ट्रेल कर देंगे, फाइनली मार्केट यहाँ पे आ जाएंगे, एंट्री पे ट्रेल करेंगे और देखते हैं कब तक इसको होल्ड कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। अभी तो फिलहाल बहुत अच्छा इसके पास चांस है, सेलर्स को दो बार इन्वाइट किया था, दो बार इन्वाइट करने के बाद हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न भी बनाया, रेजिस्टेंस जोन पे इस तरह से रेड कैंडल्स बना रहा है, लेकिन जो कैंडल की स्ट्रेंथ है, स्ट्रेंथ क्या दिख रही है, वीक कैंडल की स्ट्रेंथ है, राइट। तो इस तरह की वीक कैंडल की स्ट्रेंथ नहीं होनी चाहिए। पहले रेजिस्टेंस से शार्प डाउनफॉल आ गया, फिर थोड़ा सा वोलेटाइल डाउन मूव आया और अब मार्केट बस छोटा सा पुल बैक एंड कंटिन्यू, इसकी एक्सपेक्टेशन के साथ हम लोग अभी भी ट्रेड में बैठे हुए हैं, ठीक है। चेक करते हैं, देखते हैं किस तरह से मार्केट जाता है, किस तरह से मार्केट बिहेव करता है, ठीक है। हम लोगों ने ट्रेड थोड़ी सी लेट एंट्री ले ली थी हमने, यानी कि टॉप के आसपास अपनी एंट्री होगी यहाँ पे, राइट। उसके बाद मार्केट फेवर में भी गया, आपने 488 का हाई लगाया, उसके बाद मार्केट यहाँ तक आके अब मार्केट जा सकता है, इसकी प्रोबेबिलिटी अच्छी खासी है, ठीक है। क्या होगा यहाँ पे, इस तरह से मार्केट ने ब्रेकडाउन दिया, ब्रेकडाउन के बाद यहाँ पे रीटेस्ट कर रहा है, रीटेस्ट के बाद इस तरह से रेड कैंडल बना के अब ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो देखते हैं जो बिहेवियर लग रहा है, एम पैटर्न भी बना दिया है, एम पैटर्न का ब्रेकडाउन भी हो चुका है, सारे यहाँ पे सेलिंग साइड के जो इनविटेशन दे रहा है, ये एक जो रीजन है कि आज मार्केट ऊपर जा सकता है। तो एक चीज़ अपने को वेट करनी चाहिए थी, थोड़ा से पुल बैक पे डाउन साइड में मूव लेना चाहिए था, ठीक है। एंट्री लेने का मैं सोच ही रहा था जब मार्केट ने इस तरह से पुल बैक दिया था, पुल बैक के बाद, लेकिन मैंने सोचा थोड़ा सा प्रूव करने दे, थोड़ा तो थोड़ा सा मार्केट ने प्रूव किया, उसके बाद लेट एंट्री अपनी होगी, बट कोई बात नहीं, अपन क्वांटिटी रेगुलर रख के थोड़ा सा 2-3 पॉइंट एसएल में कॉम्प्रोमाइज हमने किया, एसएल थोड़ा सा 2-3 पॉइंट एक्स्ट्रा लगा दिया, ठीक है, 35 36 पॉइंट्स का एसएल लगा दिया, बट इट्स ओके, ठीक है। वेट करते हैं, अभी मार्केट इस तरह से ऊपर जा सकता है तो उसकी वेट करेंगे, अभी अपन चेक करते हैं। और, और एक चीज़, इतने मोमेंटम में जनरली Option Buying का जो एसएल है वो हिट हो सकता था, लेकिन हम लोगों ने नेक्स्ट एक्सपायरी का ट्रेड लिया 15 सितंबर का, इसलिए हम लोग बचे हुए, ठीक है। तो एक्सपायरी डे पे जब भी ट्रेड कर रहे हो, स्पेशली Option Buying अगर कर रहे हो, तो नेक्स्ट एक्सपायरी का ट्रेड लेना आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे मार्केट ने इस तरह से ये जो छोटी सी कैंडल बना रहा है, इसके बाद ऊपर जा सकता है ऐसा मुझे लग रहा है, तो चेक करते हैं, अभी वेट करेंगे अपन, ठीक है। जो भी होता है आपके साथ अपडेट करता हूँ। ये सिचुएशन है फिलहाल ट्रेड की, पहले फेवर में गया फिर नीचे आया, अब मार्केट ऊपर जा सकता है क्योंकि मार्केट इसी तरह से बिहेव करता है। मार्केट को अगर बहुत अच्छा ऊपर जाना है तो उसको सेलर्स इन्वाइट करने पड़ते हैं, सेलर्स इन्वाइट नहीं करेगा तो ऊपर कैसे जाएगा, राइट। तो अभी अच्छे खासे एम पैटर्न पे भी सेलर्स इन्वाइट कर दिए, नीचे कैंडल क्लोज भी कर दिए, 15 मिनट की कैंडल यहाँ पे नेगेटिव क्लोज कर दिए, उसका भी लो ब्रेक कर दिया है। तो सारे यहाँ पे जो सेटअप्स दिख रहे हैं वो सेलर्स के लिए एक्टिव है, सेलर्स यहाँ पे आ चुके होंगे रेजिस्टेंस समझ के, सेम लेवल पे मार्केट होल्ड करा है। अब अच्छा खासा आप मूव लोगों के ऐसे लेट करने के लिए ऊपर के साइड कर सकता है और हम लोग अपने ट्रेड में बने हुए हैं, ठीक है। सारी चीज़ें जैसे कि मैंने आपको कल बताया, आज गैप डाउन में क्यों खुल गया मार्केट, क्या है ये, ये एक बेरिश फ्लैग पैटर्न बना दिया मार्केट ने। बेरिश फ्लैग पैटर्न बनाने के बाद हर कोई रिटेलर्स इसका ब्रेकडाउन भी हो गया, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ से चेक करते हो ब्रेकडाउन भी हुआ, रिटेस्ट भी हुआ, हर किसी ने यहाँ पे पोजिशनल सेल करके गया होगा, होगा वो लोग भी यहाँ पे ट्रैप्ड है, राइट। एक्सपायरी डे पे लोगों ने क्या किया होगा पता है आप लोगों को, आज एक्सपायरी डे समझ के ऊपर के कॉल शॉर्ट कर दिए होंगे, 40,000 का सीई शॉर्ट किया होगा, forty one forty thousand one hundred का कॉल शॉर्ट किया होगा, यहाँ पे ऊपर के कॉल शॉर्ट किए होंगे। तो मार्केट को उनके ऐसे हिट करना अभी फिलहाल ईजी है, तो उसके लिए हम लोग भी वेट करें। हम लोगों ने इस मोमेंटम के लिए ट्रेड लिया हुआ है। बहुत सारे कंफर्मेशन होते हैं, बहुत सारे ऑब्जर्वेशंस होते हैं, बहुत सारे आप बोल सकते हो कि एक्सपीरियंस होता है, तो उस एक्सपीरियंस के बेसिस पे ट्रेड लिया है। एक बार ट्रेड लिया है तो वेट करेंगे स्ट्रिक्टली, ठीक है। कोई भी इमोशन यहाँ पे नहीं आना चाहिए, आते भी नहीं है, बट आप लोगों को मैं सिखाने के लिए ये चीज़ बोल रहा हूँ कि ट्रेड भले ही फेवर में जाए या ना जाए, अपन थोड़ा सा प्रोसेस पे फोकस करेंगे, ठीक है।
तो लेट्स सी जो भी होता है आपको अपडेट करता हूँ मैं, वेट करते हैं अभी हम लोग। ओके सो ट्रेड की सिचुएशन फिलहाल ऐसी है कि फिर से एक बार एंट्री के पास मार्केट आ चुका है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको बोला था यहाँ पे ब्रेकडाउन दिया, हेड एंड शोल्डर्स का ब्रेकडाउन दिया, रीटेस्ट पे लोगों को इन्वाइट करके अब मार्केट ऊपर जा सकता है, तो वैसा तो हो रहा है, बट प्रॉफिट अभी ऊपर जाएगा तो ही होगा, राइट। फिलहाल एंट्री के आसपास चल रहा है, तो देखते हैं अभी वेट ही करेंगे हम लोग। यहाँ पे अगर वेट किया था तो टारगेट तक भी वेट करेंगे। Option Buying का ट्रेड है, नेक्स्ट एक्सपायरी का डे है, इसलिए अपने को बचाया है। जो सेटअप है या फिर स्ट्रैटेजी है, यहाँ पे साइकोलॉजी है, क्या साइकोलॉजी है कि रेजिस्टेंस पे जितना इसने रेड कैंडल बनाया है, लोगों को इन्वाइट किया है, सब लोग सेल साइड ही जाएंगे क्योंकि गैप अप खुल चुका है, राइट। गैप अप खुल चुका है। कल ये लोग जो थे ये लोग सेल करके गए थे, तो सेल करके जब गए थे तो अब यहाँ पे मार्केट क्या करे और उनको बता रहे कि हाँ अब सेल होगा, अब सेल होगा, लोगों को मजबूर कर रहा है कि वो लोग ऊपर के कॉल शॉर्ट कर दे। तो जितने भी लोगों ने कॉल शॉर्ट किए, ऑप्शन सेलर जो है, उनको अब मार्केट ट्रैप करने जा सकता है और इसीलिए आज मार्केट ट्रेंडिंग मार्केट हो सकता है, उसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। लेट्स सी अभी हाई क्रॉस करेगा तो क्या ये अपना टारगेट यहाँ पे हिट करता है या फिर डायरेक्टली इतना पॉइंट्स अपने को देता है, तो वो सब चेक करेंगे, वेट करते हैं अभी अपन स्ट्रिक्टली, ठीक है। फिलहाल तो one is to one point five का रिस्क रिवॉर्ड हमने लगा के रखा है। यहाँ पे अगर क्विकली आता है तो ही इसको बढ़ाएंगे या तो फिर बुक करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। लेट्स सी जो भी होता है आपको अपडेट करता हूँ। अभी फिलहाल वेट कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। ट्रेड ले लिया है, सब कुछ सोच समझ के लिया है, विश्वास है, कॉन्फिडेंस है, तो वेट करना चाहिए अपने को, ठीक है। मैंने जैसा बोला था रिजेक्शन रिजेक्शन बता रहा है, रेड कैंडल भी बना दिया, लो भी ब्रेक कर दिया, लोगों को यहाँ पे सेल साइड इन्वाइट किया, अब उनके एसएल करनी मार्केट ट्रैवल करने चालू कर दिया, ठीक है। तो ऐसे ही होता है कुछ, ये सब चीज़ें याद आती, ये पास्ट में दस बार हो चुका है, सब चीज़ें अब अगर अपन पास्ट में देखते हैं तो अपने को एक एक याद आता है, हाँ ऐसा भी हुआ था, उस दिन ऐसा हुआ था, राइट। तो ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस के बेस पे, ऑब्जर्वेशन के बेस पे आपको आती है, ठीक है। ऑब्जर्व करते रहो, नोट करते रहो, बार बार सेम चीज़ें देखोगे, सेम इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड करोगे तो ये सारी चीज़ें आपको पता चलेगी, ठीक है। तो स्टूडेंट्स जो है, स्टूडेंट जितने भी ये वीडियो देख रहे हैं उनको पता होगा कि किस तरह से जो क्राइटेरियाज होती है, जो वीकनेस होता है, जो सेटअप होता है, जो कंफर्मेशन है, वो सारे कंफर्मेशन यहाँ पे अपने को मिल चुके हैं, ठीक है। ये इस ब्रेकडाउन में जो कंफर्मेशन अपने को देखने चाहिए थे वो भी अपने को यहाँ पे देखने को मिल चुके। तो वेट करते हैं अभी अपन, देखते हैं जो भी होता है, अपडेट करता हूं मैं आपको। सो यहाँ पे अपना जो एसएल है वो एक पॉइंट से बच गया था, ठीक है। One point one single point की वजह से अपना जो है एसएल बच गया था। तो अच्छा हुआ हम लोगों ने इसको दो पॉइंट सिर्फ एक्सटेंड किया था, राइट। फोर ट्वेंटी एट अपन ने किया था। अपना जो एसएल है अभी भी इंटैक्ट है, उसमें कोई भी यहाँ पे मतलब लकीली जनरली क्या होता है ना, तो इस तरह से क्विकली आएगा ना तो इनसाइड ऑर्डर लेके जाता है, अगर ये यहाँ तक नहीं भी आया तो भी लेके जाता है, बट बच गए हम लोग, इसको हम लकीली ही बोल सकते हैं, ठीक है। क्योंकि अगर अपन ने राइट डायरेक्शन में ट्रेड लिया है, थोड़ा सा राइट ऐसे हमने लगाया ना, ये जो मूव्स आते हैं इस तरह के नीचे नीचे नीचे, ये क्यों आते हैं?
लोगों को निकालने के लिए, ठीक है। जो भी लोग बाय साइड है वो लोग निकलो पहले और फिर ही मार्केट ऊपर जाता है, ये मार्केट का नेचर है। तो हमारी आज की मिस्टेक अगर मैं बोलूँ, ये ट्रेड चाहे सही हो चाहे गलत हो, लेकिन मिस्टेक अगर मैं आपको बोलूँ तो वो है थोड़ा सा टॉप के आसपास एंट्री लेना, ना कि पुल बैक पे एंट्री लेना। अगर पुल बैक पे हमने एंट्री ली होती तो अच्छा खासा अपने पास रूम होता, अच्छा खासा एसएल के लिए रूम होता, राइट। तो जो मिस्टेक आज की रहेगी मेरे लिए, चाहे ट्रेड सही हो गलत हो, वो एक ही रहेगी, वो है पुल बैक पे ना लेना और थोड़ा सा टॉप में ही एंट्री कर लेना, ठीक है। तो देखते हैं, अभी तीन बार इसने रिमूव कर दिया है, ग्यारह बज के पच्चीस मिनट हो चुके हैं। अब इसके बाद अच्छा खासा चांस है ऊपर जाने का, धीरे धीरे जाएगा, हो सकता है यहीं पे टाइम पास करके फिर ऊपर चला जाए, तो उसके लिए अपन वेट करेंगे, ठीक है। अभी भी अपनी पोजीशन बनी हुई है, तीन चार पॉइंट नीचे है, यानी कि एक दस बारह पॉइंट नीचे चल रहा है अभी अपने एंट्री से। तो देखते हैं, वेट करते हैं अपन। अगर इतना अच्छा एसएल हमने लगाया है और उसके अगेंस्ट में अब अपन टारगेट तक वेट ज़रूर करेंगे। तो देखते हैं अभी जो भी होता है आपको अपडेट करता हूँ। ट्रेड तो चल रहा है, फेवर में ही चल रहा है, एसएल के पास आके वापस से रिटर्न हो रहा है, तो कुछ ना कुछ होगा, देखते हैं। मार्केट इज सुप्रीम, वेट करते हैं और आपको अपडेट करता हूँ मैं। अभी ये जो रिसेंट कैंडल चल रही है, ये कैंडल इसको रिजेक्शन आ गया। अब ये कैंडल भी क्या इस तरह से विक नीचे बना चुकी है। अब ये भी कैंडल इस तरह से एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनाने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। कैसे मैं बोल रहा हूँ, एक्सपीरियंस के बेस पे बोल रहा हूँ, क्योंकि ऐसा बहुत बार होता है। क्योंकि आज मार्केट ने क्या किया, एक अपमूव लगाया, अपने 50% के ऊपर ही लोगों को इन्वाइट करा, किसको, सेलर्स को इन्वाइट करा, राइट। तो सेलर्स को इन्वाइट करने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू मार्केट रिजेक्शन बता रहा है, रिजेक्शन बता रहा है, इस कैंडल का लो ब्रेक कर रहा है, लोग यहाँ पे एंट्री ले रहे हैं, मार्केट ऊपर चला जा रहा है। फिर से मार्केट ने क्या किया, फिर से सेम कैंडल बनाया, सेम जोन पे एक रिजेक्शन वाली कैंडल। इस तरह की अगर कैंडल कोई बनाएगा मार्केट तो क्या बताएगा ये मार्केट, ये देख के लोग सेल साइड जाएंगे। तो लोगों को एंट्री देने के लिए उसका लो क्रॉस करना चाहिए, उसका लो भी मार्केट ने क्रॉस कर दिया। जैसे ही लोगों ने एंट्री किया फिर से रिजेक्शन आ गया। अब मार्केट फाइनली यहाँ पे ऊपर जा सकता है। साढ़े ग्यारह बज चुके हैं, यानी कि मतलब कहने का मतलब ये ट्रेंडिंग मार्केट अगर आज है तो ऊपर जा रहा है छोटे से पुल बैक में। इस तरह से अभी एक कंटिन्यू हो सकता है इसी जोन में, इसी मोमेंटम के साथ। थोड़ा सा स्लो जा सकता है बट जाएगा ज़रूर ऊपर, इतना मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। हम लोग अपने ट्रेड में बने हुए इंटैक्ट है, ठीक है। दो बार अपना जो है एसएल के बहुत नज़दीक से मार्केट रिवर्स हो चुका है, बार बार नीचे आके ऊपर जा रहा है। अब फाइनली अगर ये चला जाता है ऊपर, ठीक है, यहाँ पे मार्केट आ गया, फिर यहाँ पे आ गया, अब फाइनली अगर इस तरह से जाता है तो अच्छा हो जाएगा, ठीक है। उसी के लिए अपन वेट करें, उसी के एक्सपेक्टेशन के साथ अपन वेट करें। देखते हैं, अभी बुलिशनेस तो दिख रहा है बहुत लोगों को इस रिजेक्शन जोन पे मार्केट ने क्या किया, इन्वाइट किया। और अगर इसको 40,000, जैसे कि मैंने आपको बोला है कि जब मार्केट को रिवर्स होना होता है तो पहले ही रिवर्स होता है रेजिस्टेंस से, लेकिन इसने रिजेक्शन तो बताया, लेकिन ये जा रहा है कि नीचे नहीं जा रहा है, तो रेजिस्टेंस पे सिर्फ इन्वाइट कर रहा है, इन्वाइट कर रहा है, इन्वाइट कर रहा है, लेकिन ये नीचे जा रहा है कि नहीं जा रहा है, तो मतलब ये जाएगा ऊपर, ठीक है। इस स्ट्रैटेजी के ऊपर मैं एक वीडियो भी बनाने वाला था, लेकिन मतलब ये जो रिजेक्शन वाली स्ट्रैटेजी है इस तरह से बता रहा है रिजेक्शन रिजेक्शन, लेकिन ऊपर जाता है ये फाइनली स्ट्रॉन्ग मोमेंटम के साथ, तो उसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाने वाला था, बट अभी ये Live Trade ही चल रहा है तो इसी में आप लोग सीख लीजिए, ठीक है।
देखते हैं उसके ऊपर डिटेल में वीडियो चाहिए तो कमेंट कर दीजिए, और इस टाइप की वीडियोस अगर और चाहिए आपको तो वो भी आप लोग बता दीजिए, ठीक है। Live trading videos, option buying या फिर Trap trading videos. तो साइकोलॉजिकल एनालिसिस क्या है यहाँ पे? एनालिसिस सिंपल है कि रेजिस्टेंस जोन है, रेजिस्टेंस जोन है, पूरी दुनिया यहाँ पे सेल कर रही है, कैसे मुझे पता? रेड कैंडल देख के क्या करते रिटेलर्स, हाँ रेजिस्टेंस जोन पे आ चुका है, सेल करो सेल करो सेल करो। पूरी दुनिया अगर सेल करेगी, एसएल कहाँ पे लगाएगी पूरी दुनिया? यहाँ पे लगाएगी। इस मोमेंटम को देखने के बाद ऊपर के कॉल कौन शॉर्ट करता है? ऑप्शन सेलर शॉर्ट करते हैं। फिर मार्केट जब नीचे गया, बेयर फ्लैग बनाया, कौन आ गया यहाँ पे? और भी सेलर्स आ गए। फिर मार्केट जब गैप अप खुल के फिर से रेजिस्टेंस जोन पे आएगा तो क्या करेंगे लोग? हाँ रेजिस्टेंस समझ के यहाँ के कॉल शॉर्ट कर देंगे और मार्केट फिर उनके एसएल हिट करने ऊपर जा सकता है। इसकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, इसलिए मैंने ट्रेड लिया हुआ है, ठीक है। अब देखते हैं जो भी होता है, ठीक है। एंट्री के पास ही चल रहा है अभी तक। शार्प मोमेंटम, फास्ट मोमेंटम आएगा तो ऑप्शन बहुत अच्छे से अपना स्पाइक हो जाएगा, ठीक है। उसके लिए अपन वेट कर रहे हैं और वेट करेंगे। निफ्टी अगर चेक करते हैं तो निफ्टी आज बहुत ज़्यादा वीक दिख रहा है, अपने को क्लियरली दिख रहा है कि निफ्टी बहुत ज़्यादा वीक है। तो निफ्टी क्या कर सकता है पता है? निफ्टी ने अभी एक डे लो ब्रेक कर दिया, राइट। तो डे लो ब्रेक करने के बाद अब मार्केट ऊपर जा सकता है। निफ्टी बहुत ज़्यादा वीक है और Banknifty बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, तो ऐसे कंडीशन में क्या-क्या हो सकता है, ठीक है। निफ्टी जनरली इस तरह से लोगों को ट्रैप कर सकता है कि डे लो ब्रेक हो चुका है, गैप फिल होने के लिए मार्केट आ जाएगा, इस तरह से जो भी इसका सेटअप है ये बनाएगा और फिर मार्केट ये अगर धीरे-धीरे ऊपर आएगा तो निफ्टी, Banknifty भी धीरे-धीरे ऊपर आ जाएगा, ठीक है। कल क्या था? कल Banknifty वीक था, निफ्टी स्ट्रांग था। आज क्या है? निफ्टी वीक है, Banknifty स्ट्रांग दिख रहा है। तो एक ही यहाँ पे जो आप बोल सकते हो कि ऑब्स्टैकल है वो है निफ्टी। देखते हैं अभी निफ्टी इस तरह से वीक बिहेव कर रहा है, थोड़ा भी अगर निफ्टी सपोर्ट कर देता है तो Banknifty बहुत अच्छे से ऊपर चला जा सकता है, ठीक है। तो देखते हैं अभी जो भी होता है। विक्स की अगर बात करें तो विक्स भी नेगेटिव चल रहा है, जितना विक्स नेगेटिव जाता रहेगा उतना अपने लिए बेनिफिट होता रहेगा, ठीक है। Option Buying का ट्रेड है, नेक्स्ट एक्सपायरी वाला ट्रेड है, इसलिए बाकी चीज़ों की अपने को चिंता करने की जरूरत नहीं है, टाइम लेके वगैरह, बस इतना ही है। थोड़ा सा निफ्टी भी सपोर्ट कर देगा तो अच्छा हो जाएगा, ठीक है। दो बार क्योंकि अपना जो Banknifty है वो एसएल के पास आके ऊपर जा रहा है, अब इसको एक ब्रेकआउट तो बनता है, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे ब्रेकआउट होते से ही थोड़ा सा जो भी अपने को टारगेट वगैरह देख रहे हैं हाफ क्वान्टिटी बुक कर लूंगा, क्योंकि निफ्टी अगर सपोर्ट करेगा तो ही मैं इसको होल्ड करूंगा, या फिर ब्रेकआउट होते ही हाफ क्वांटिटी बुक कर लूंगा। यहाँ पे इस ब्रेकआउट के बाद कौन आएगा, इस तरह से रिटेलर्स यहाँ पे आएंगे तो मैं यहाँ पे हाफ क्वांटिटी बुक करूंगा, हाफ को होल्ड करते हैं, हाफ में भी बच, बची हुई हाफ में भी अगर गड़बड़ होती है तो फिर उसको भी बुक कर लेंगे, ठीक है। तो ये है अपना प्लान, देखते हैं अभी जो भी होता है आपको अपडेट कर देता हूँ मैं, ठीक है। और एक चीज़ अगर आप लोग चेक करोगे तो निफ्टी को देख के बहुत लोग Banknifty को सेल करते हैं, ठीक है। तो निफ्टी इस तरह से वीकनेस शो कर रहा है या लो ब्रेक कर रहा है तो लोग क्या करेंगे, Banknifty को सेल करेंगे। और जितना लोग Banknifty को अभी इस लेवल पे सेल करेंगे ना, मैं आपको बता रहा हूँ Banknifty ज़रूर उनको ट्रैप कर देगा, ठीक है। ये मैं आपको, आप लोग टाइमिंग चेक कर सकते हो, लाइव मार्केट में बता रहा हूँ इलेवन थर्टी एट हुए, Banknifty आज ट्रैप करेगा ही करेगा, ठीक है। चाहे यहाँ पे अपना ट्रेड का कुछ भी हो, लेकिन मार्केट ऊपर ज़रूर जाएगा, इतना मुझे पता है यहाँ पे आज के दिन पे।
तो लेट्स सी जो भी होता है, हम लोग अच्छे ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे, ठीक है। पैसा वगैरह ठीक है, बाद में टारगेट हिट होता है क्या होता है वो सब बात की बात है, लेकिन एक अच्छा ट्रेड एक अच्छे डायरेक्शन में लेना that is the first priority. इसको होल्ड भी करेंगे, that is also our priority. Wait करते हैं, देखते हैं जो भी होता है आपको अपडेट कर दूंगा मैं। कि सो फाइनली अपने डायरेक्शन में तो मार्केट निकल चुका है, ठीक है, मतलब डायरेक्शन में जाने के लिए मार्केट निकल चुका है। अब देखते हैं क्या होता है, ठीक है। इस तरह से चल रहा है मार्केट। ये है अपना हाफ क्वांटिटी बुकिंग एरिया 500 पे। देखते हैं मार्केट ने एक अप मूव तो लगाना स्टार्ट कर दिया। अब इन लोगों के एसएल तो इनके हाई के ऊपर ही रहेंगे, ठीक है। तो 40,000 तो मार्केट क्रॉस कर देगा आज। तो देखते हैं अभी 40,000 इसको क्रॉस करने दीजिए, फर्स्ट टारगेट है। मैंने आपको बोला था कि ब्रेकआउट होते ही मैं हाफ क्वांटिटी ज़रूर बुक करूंगा। निफ्टी के बारे में भी बोला था कि दिन का लो ब्रेक कर चुका है, अब ये लोगों को ट्रैप करके सेल कर दो, गैप फिलिंग हो जाएगा, इस तरह से ट्रैप करके ऊपर जाएगा। सारी चीज़ें मैंने आपको बताई थी ऑलरेडी, ठीक है। उस तरह से ही मार्केट बिहेव करा है। तो अब अपना काम क्या है, अगर मार्केट अपने हिसाब से बिहेव कर रहा है तो थोड़ा सा वेट करना, थोड़ा सा होल्ड करना, ठीक है। देखते हैं 500 पे आने दीजिए, 500 पे आता है तो चेक करेंगे किस तरह से बिहेवियर है। क्विकली जाता है तो बहुत अच्छा होगा, ठीक है। 520 का अपना मेजर टारगेट है, जो फर्स्ट टारगेट है। तो देखेंगे अभी इसको हम लोग चेक करते हैं, ब्रेकआउट होने देते हैं और 520 पे बुक करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अभी फ़िलहाल इसने अपने को ज़्यादा नहीं 30 पॉइंट के आसपास दे रहा है, ठीक है, 30 पॉइंट्स के आसपास। बट uh, देखते हैं, वेट करेंगे अभी अपन, क्योंकि एक Option Buying ट्रेड है और बहुत लोग सोचते हैं कि Option Buying में ऐसे लेट हो जाता है या टाइम डीके हो जाता है। होता है, सब कुछ मैं मानता हूँ, लेकिन स्ट्राइक प्राइस अगर आपने सेलेक्ट किए सही से, सही टाइम पे अगर एंट्री की, हमने भी आज लेट एंट्री की, ठीक है, ये कोई बेस्ट एंट्री नहीं है मेरी, लेकिन मैं अगर जनरली थोड़ा सा वेट करता तो मैं इस पुल बैक पे नीचे के साइड एंटर करता, तो यहाँ तक अपना टारगेट अच्छा खासा हिट भी हो जाता, ठीक है। तो देखते हैं अभी इसने अगर ब्रेकआउट दिया है, अच्छा खासा ऊपर जा रहा है शांति से, तो जाने देंगे। हो सकता है इस कैंडल को क्लोज कर दे। एग्जैक्टली आप अगर देखोगे तो जब क्लोजिंग टाइम आता है तभी ये ब्रेकआउट देता है, ठीक है। 11:45 है, 11:45 के टाइम पे ये क्लोज करके एक और कैंडल अगर बड़ी बना देता है तो सारे टारगेट अपने हिट हो जाएंगे, ठीक है। क्योंकि ये रेजिस्टेंस जोन है, इसके ऊपर क्लोज करना या फिर इसके ऊपर जाना भी इसकी प्रायोरिटी होती है। तो देखते हैं, अभी वेट करते हैं, इस तरह से ही जा सकता है मार्केट, इस तरह से रेड कैंडल बना बना के ही जा सकता है। तो ये बिहेवियर है, इसको अपन कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, एग्जैक्ट रेजिस्टेंस के पास आके फिर से रेड कैंडल्स बना रहा है। अब अपन थोड़ा सा एसएल ज़रूर ट्रेल कर सकते हैं, ठीक है। अब अपने को क्या करना है, एक मिनट, इसको मैं इस तरह से 464 पे एंट्री थी, अब जो एसएल है ना इसको मैं ज़रूर ट्रेल कर दूंगा, ठीक है। अब इसको कर देते हैं 34, ठीक है, 34 पे मैं ट्रेल कर रहा हूँ अभी एसएल को ट्रेल करके आपको अपडेट करता हूँ। थोड़ा सा निफ्टी का सपोर्ट मैंने जैसा कि आपको बोला था तो निफ्टी सपोर्ट कर रहा है। अभी अगर हम लोग चेक करते हैं तो 490 के आसपास ये आ चुका है, अच्छा खासा आ चुका है। इसको भी क्रॉस कर देता है तो ये क्विकली ऊपर एक अप मूव कर सकता है, ठीक है। अगर हम लोग देखते हैं तो देखते हैं 500 तक आना चाहिए, 500 पे हम लोग बुक करने की कोशिश इसको कर सकते हैं, बट इसको आना भी चाहिए 500 पे, ठीक है। उससे पहले हम लोग इसको टच नहीं करेंगे, बस दस, दस पंद्रह पॉइंट्स बाकी, एक फ्लिक मार देगा 500 आ जाएगा, ठीक है। तो लेट्स सी, वेट करते हैं थोड़ा सा। अभी अपन अच्छा खासा बुलिश मोमेंटम बता रहा है, तो ऐसे बुलिश मोमेंटम में हमको वेट करना चाहिए, ठीक है। जाएगा ज़रूर जाएगा, क्योंकि इस रेजिस्टेंस जोन के ऊपर बहुत सारे लोगों ने कॉल शॉर्ट करके रखा है, उनको ज़रूर मार्केट निकालेगा, ठीक है। बुलिश डे दिख रहा है, ट्रेंडिंग मार्केट की क्राइटेरियाज फुलफिल हो रही है, सेलर्स को ट्रैप कर चुका है। अब ऊपर जाने, जाने के लिए बेस्ट ये दिन होता है इस तरह का, ठीक है। तो अब वेट करते हैं, थोड़ा सा होल्ड करेंगे, पेशेंसली वेट करेंगे। एसएल तक वेट किया ना हमने, एसएल तक क्या बोला हमने, हाँ नहीं नहीं वेट करो, एक पॉइंट से एसएल बच गया तो भी वेट किया हमने, एग्जिट किया कि नहीं, तो टारगेट में भी हम लोग ऐसे कंजूसी नहीं करेंगे, थोड़ा सा वेट ज़रूर करेंगे, ठीक है। जो हाफ क्वांटिटी बुकिंग एरिया है उसको, उसके लिए एटलीस्ट सबसे पहले हमको वेट करना है, वहाँ पे फिर हाफ क्वांटिटी बुक करेंगे, और भी क्रॉस होता है तो फिर फुल क्वांटिटी हम लोग बुक करेंगे। तो वेट करते हैं, अभी अपडेट करता हूँ मैं आपको।
ओके गाइस, सो यहाँ पे हम लोगों ने अपने जो ट्रेड है उसको बुक कर लिया, यहाँ पे हम लोगों ने प्रॉफिट बुक कर लिया। क्यों हमने इसको बुक किया, एग्जैक्टली अपने टारगेट के पास आ चुका था। ब्रेकआउट के बाद मैं यहाँ पे कोई भी ट्रेड में रुकना नहीं चाहता, ठीक है। हमेशा जो मेरे ट्रेड्स होते हैं वो किस तरह से होते हैं, इस तरह से ब्रेकआउट होते हैं, यानी कि ब्रेकआउट पे मैं एग्जिट करना पसंद करता हूँ। तो यहाँ से यहाँ तक हम लोगों ने बुक कर लिया है। ब्रेकआउट के बाद जनरली मैं किसी भी ट्रेड में रुकना नहीं चाहता, आप चाहिए यहाँ से कंटिन्यू भी हो जाए या चाहिए यहाँ से रिवर्स हो जाए, ठीक है। मैं ब्रेकआउट में पहले ही एंटर कर लेता हूँ जब कोई नहीं कर रहा होता, और जब ब्रेकआउट होता है पूरी दुनिया यहाँ पे एंटर करती है तो मैं यहाँ पे एग्जिट करना पसंद करता हूँ, और पूरी दुनिया यहाँ पे एंटर करते बैठेगी और हम लोग यहाँ पे ट्रेड को बुक करके आराम से शांत बैठेंगे। तो एक्सपायरी डे पे ऑप्शन बाइंग ट्रेड आप लोगों को कैसा लगा, जो मैंने प्रेडिक्शंस किए थे वो कैसे लगे, सबसे इंपॉर्टेंट आपकी लर्निंग क्या है वो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। रेजिस्टेंस जोन था, लॉजिक एक बार फिर से अपडेट कर देता हूँ। Sharp resistance, slow resistance, very slow resistance, finally breakout देगा, यानी कि लोगों के एसेलेट करेगा। मैं इसको ब्रेकआउट नहीं बोलूंगा, ये लोगों के एसेलेट करके अब हो सकता है नीचे भी आ जाए, ठीक है, हो सकता है कि नीचे आके फिर से ऊपर चला जाए, लेकिन अपना जो ट्रेड था अपन ने अच्छा खासा टॉप पे इसको बुक कर लिया, ठीक है, 508 पे। यहाँ से लेके यहाँ तक हम लोगों ने इसको होल्ड किया, प्रॉपरली होल्ड किया, प्रोसेस को फॉलो किया। टारगेट जो first half quantity booking target था वहां पे हमने हाफ क्वांटिटी पे ट्रेल कर दिया एसएल को, और फिर जब मार्केट वापस से ऊपर गया तो 508 के आसपास हम लोगों ने इसको बुक कर लिया, ठीक है। तो 464 पे एंट्री की, 508 पे बुक कर लिया। डिसेंट टारगेट है मेरे लिए, one S to one point five जो होता है इस रिस्क रिवॉर्ड को मैं मेंटेन करना मतलब अच्छे से चाहता हूँ, ठीक है। तो वन एस टू टू भी हम लोग लेंगे, लेकिन ये क्योंकि ऑप्शन बाइंग ट्रेड था इसलिए हम लोगों को थोड़ा सा केयरफुल होना पड़ा। जनरली मैं क्या करता, मेरे पास यहाँ पर आप अगर चेक करते हो तो स्ट्राइक प्राइस भी एडेड है, ठीक है। मैं पुट अगर सेल किया होता यहाँ पे आज मैंने पुट, तो मैं इसको और भी होल्ड करता, लेकिन क्योंकि ऑप्शन बाइंग वाला ट्रेड था, फास्ट मोमेंटम हमको कैप्चर करना होता है, प्रॉपर टारगेट तक वेट किया और फिर इसको हमने बुक कर लिया। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई है। लर्निंग ज़रूर अपनी इंपॉर्टेंट कमेंट करके बता देना। और मुझे बताना कि जनरली सारे यूट्यूबर्स आप लोग अगर चेक कर रहे होंगे, किसी की भी लाइव स्ट्रीम देख लो या किसी का टेलीग्राम अपडेट देख लो, तो सब लोग यहाँ पे सेल बोल रहे होंगे आपको, राइट, क्योंकि रेजिस्टेंस जोन है, सेल कर लो। और हम लोगों ने यहाँ पे बाइंग साइड का ट्रेड लिया। एक मिस्टेक थी, मैंने आपको बोला अगर ये ट्रेड गलत होता है या सही भी होता है तो भी वो मिस्टेक रहेगी, वो है थोड़ा सा टॉप के आसपास एंट्री लेना, थोड़ा सा मुझे पुल बैक पे एंट्री लेनी चाहिए थी इस ट्रेड के अंदर। तो thank you so much for watching this video guys, see you in the next video, thank you.